इस क्वेश्चन में गाइस क्या दे रखा है, जो वायर है वो सिलेंड्रिकल शेप का है और हम लोगों ने क्या किया है कि सेम मटेरियल के दो वायर ले रखे हैं, एक का लेंथ एल है और दूसरे का लेंथ क्या है, टू एल है। इसका मतलब, और दोनों ही केस में रेजिस्टेंस सेम है, इसका मतलब कि क्या-क्या चीज़ें कांस्टेंट है, दोनों कॉन्स्ट दोनों ही सिचुएशन में क्या-क्या कांस्टेंट कांस्टेंट्स हैं। तो देखिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है रेजिस्टेंस का, R equals to rho L upon A होता है। मटेरियल सेम है तो गाइस रो क्या हो गया, आइडेंटिकल हो गया दोनों, दोनों ही वायर के लिए। आर सेम कह रहा है, दोनों ही वायर का रेजिस्टेंस सेम है, इसका मतलब एल और ए वेरी कर रहे हैं, या यूँ कह लें हम लोग एल बाई ए कांस्टेंट है। और गाइस जब एल बाई ए कांस्टेंट होता है, ये एक कांस्टेंट है, जब किसी दो क्वांटिटी का रेशियो कांस्टेंट होता है तो हम लोग कहते हैं क्वांटिटीज डायरेक्टली रिलेटेड है या इन डायरेक्ट रेशियो में है। इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, एल होगा। इसका मतलब A two over A one क्या हो जाएगा, that is L two upon L one हो जाएगा। और हमें दे रखा है, पहले हम ए वन हमारी पहले सिचुएशन की एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया है, वो कैपिटल ए एज्यूम कर लेते हैं हम लोग, या दे रखा है हमें एज्यूम नहीं करना है। और बाद में जो लेंथ एल टू हो गई है टू एल हो गई है और पहले एल थी, ठीक है। अब हमें ए टू के बारे में पता करना है, तो जाहिर सी बात है कि आप एल एल कैंसिल कर दिए तो यहाँ से ए टू क्या आता हुआ दिख गया, टू ए। इसका मतलब आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया, C option is correct. Thank you guys.